हेलो फूडीज़, ये देखिए है लाल वाली मिर्चें जिसका मोस्टली अचार बनता है, लेकिन आज हम कुछ और बनाते हैं। तो इसके लिए हमने थोड़ी मिर्चें अलग निकाल ली हैं, साथ ही लिए हैं उबले और मैश किए हुए आलू। अब इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक, इसके साथ ही डालेंगे थोड़ा जीरा, धनिया खूब ढेर सारा हरा वाला, उसके साथ ही काटी हुई प्याज और स्वाद के अनुसार चाट मसाला। और इन सबको हम मैश करके अच्छे से एक मसाला मिक्स बना लेंगे। अब एक बर्तन में लेंगे बेसन, उसमें डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन, उसके बाद लाल मिर्च, इसके साथ ही साथ इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार और ज़रूरत के अनुसार पानी मिलाकर हम इसका घोल बना लेंगे। हमारे यहाँ मोटा घोल नहीं पसंद करते तो मैं थोड़ा पतला घोल बना रही हूँ और घोल बना के हम रख देंगे। अब मिर्चें लेंगे और उसमें हम सब में बीच से चीरा लगा देंगे और अंदर का गुद्दा निकाल लेंगे हम छांट करके। अब इन मिर्चियों में हम आलू का जो हमने मसाला बनाया है उसे ठूस ठूस कर दबा दबा कर भर देंगे ताकि खूब बढ़िया सा इसमें फिलिंग हो जाए। और सारी मिर्चों को देखिए हमने भर लिया है। अब हम क्या करेंगे, जो घोल बनाया था हमने बेसन का उसमें डिप करेंगे और गरम तेल में तलने के लिए डाल देंगे। और जब दोनों तरफ से सिक जाएगा तो निकाल देंगे। ये देखिए हमने निकाल लिया और इसे करेंगे हम सर्व। बहुत ही टेस्टी लगता है, आप भी बनाएं, खाएं, एंजॉय करें।